नाज़रीन, हमारी ज़िंदगी में बेसकूनी की एक वजह ये भी है, हम दूसरों की नेमतें गिनते गिनते अपने ऊपर अल्लाह के एहसानात भूल जाते हैं, जिसकी वजह से हम नाशुक्री, नाउमीदी और यहाँ तक कि कभी कभी हसद और बुग़्ज़ का भी शिकार हो जाते हैं। ये चीज़ हमारे सुकून की बर्बादी और अल्लाह से दूरी का सबब बनती है। अल्लाह पाक हमें हर हाल में अपना शुक्रगुजार बंदा बनने की तौफीक अता करे और सुकून कल्ब अता करे। हमारे सेगमेंट का नाम है सेहत के हवाले से, तिब्ब नबवी के हवाले से हम बात करेंगे आगा अब्बास साहब से। टॉपिक है हमारा आज शुक्रगुजारी, उस हवाले से हमारी मोटिवेशनल स्पीकर हैं इरम ज़िया साहिबा, उनसे गुफ्तगू होगी और हमारी नेचुरोपैथ डॉक्टर उम्मे राहील, उनसे बात करेंगे स्किन के हवाले से। तो सबसे पहले मैं सवाल करना चाहूँगी आगा साहब आपसे, मगर उससे पहले बताएं कि आप लोग कैसे हैं, खैरियत से हैं?
अल्लाह का करम है, अल्लाह का करम
आज पांचवा रोज़ा हो गया,
अल्हम्दुलिल्लाह,
अल्हम्दुलिल्लाह।
कैसे चल रहे हैं रोज़े आपके?
बहुत अच्छे
तो माशाअल्लाह आपके
माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे चल रहे हैं रोज़े।
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो है
अच्छा, आगा भाई ने थोड़ा क्लियर कर दिया, पूरे चल रहे हैं,
पूरे जा
पूरे
किसी का शक है?
रहे।
अल्हम्दुलिल्लाह,
रोज़े रोज़े नहीं छोड़ता मैं। रोज़े छोड़ना मैं समझता हूँ गुनाह है, अपना नुकसान है, क्योंकि ये बीमा है।
अल्हम्दुलिल्लाह,
पहले रमज़ान को मैंने बताया था कि ये पूरे साल का बीमा होता है, इंश्योरेंस होता है।
बहुत बड़ी नाशुक्री है।
अब इंश्योरेंस इंसान ना ले, फ्री में मिल रही है तो ये तो बेवकूफ़ी है।
बिल्कुल ठीक। और मैं ये अपना, जैसे कि हमारा आज का टॉपिक है शुक्रगुजारी का, तो इरम साहिबा मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि हम अल्लाह की नेमतों का शुक्र कैसे अदा करें?
जी हाँ,
औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रीमा जी, ज़िंदगी आमद बराए बंदगी, ज़िंदगी आमद बराए बंदगी, ज़िंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। तो दर हकीकत <clears throat> जो थोड़े पे राज़ी नहीं हो सकता वो ज़्यादा पे भी राज़ी नहीं होता। जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करता वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र भी अदा नहीं कर सकता। और जो नेमत का जो अल्लाह ने दी उसका चर्चा नहीं करता, मतलब लोगों को उससे फ़ायदा नहीं पहुंचाता, वो नेमत के काबिल नहीं रहता। जो जुड़ के रहता है अल्लाह उसको रहमत देते हैं, और जो गिरोह में बढ़ जाते हैं कि बस मैं, मेरा माल, मेरी दौलत, मेरा रुतबा, <clears throat> मेरा कारनामा, मेरे स्टेटस, अल्लाह ऐसे लोगों को तबाह करते हैं।
आपकी बड़ी प्यारी बात है, मगर ये बताइएगा कि कभी ऐसा भी होता है कि रिश्ते भी नेमत होते हैं। कुछ लोग कुछ रिश्तों से फ़ायदा ले लेते हैं, लेकिन जब अल्लाह ताला उनको नवाज देता है तो वो उन रिश्तों की कदर को भूल जाते हैं, खो देते हैं। उनके सामने फिर उन रिश्तों की उतनी अहमियत नहीं रहती। उनको लगता है कि जैसे जो एक फ़ायदा लेना था वो ले लिया, अब तुम्हारा ये रास्ता मेरा ये रास्ता। क्या ये भी अल्लाह ताला की नेमतों की शुक्रगुजारी ना करना है?
बहुत बड़ी नाशुक्री है, क्योंकि <clears throat> अल्लाह ने हुक्म दिया जुड़ के रहने का। अक्सर आपको ज़िंदगी में ऐसे लोग मिलेंगे कि जो आपको तानाज़नी करेंगे, आपके साथ किसी भी बात के ऊपर नीचा दिखाएंगे, टॉन्ट करेंगे और शो ऐसे करेंगे कि जैसे सब कुछ आपने किया है। और अगर वो आपके रास्ते से हट गए हैं तो वो फिर सारा ब्लेम आपके ऊपर डालेंगे कि ये आपने किया। यही वजह है कि हमारे दिल मुतमईन नहीं हैं, हम खूब से खूब तर की तलाश में रहते हैं, हम कहीं रुकते ही नहीं हैं। चाहे हम अपने रिश्तेदारों को उसमें इस्तेमाल करके आगे निकल जाएं, चाहे दोस्तों को कर लें, चाहे बॉस को कर लें, कुलीग्स को कर लें, किसी को कर लें। मैं रीमा जी आपको यहाँ एक शख्स ऑनेसिस के बारे में बताना चाहूँगी कि दुनिया का अरबपति शख्स था। उसकी बीमारी ये थी कि वो पलकें नहीं झपका सकता था। तो जब वो सुबह उठता था तो उसकी आंखें टेप से चिपका दी जाती थीं और रात को सोने के लिए वो टेप हटा दिए जाते थे तो लिड्स गिर जाती थी। तो उससे किसी ने पूछा था कि क्या ख्वाहिश है ज़िंदगी में, कुछ चाहते हो अब? उसने कहा एक मर्तबा सिर्फ अपनी मर्जी से अपनी आंखों को खोलना और बंद करना चाहता हूँ। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं हर आने वाली और हर जाने वाली सांस, हम समझते हैं सांस हमारे इख्तियार में है, मैं हर आने वाली और हर जाने वाली सांस के साथ अपने रब का शुक्र अदा करता हूँ, क्योंकि अगर अंदर की सांस बाहर ना आए और बाहर की सांस अंदर ना जाए तो मैं किस काबिल और हम किस काबिल। तो बेसिकली हम आगे भी बात करेंगे, लेकिन शुक्रगुजारी के जो चार दर्जात हैं वो आज मैं ज़रूर अपने ऑडियंस से डिस्कस करना चाहूँगी।
बिल्कुल आपने बताना है, क्योंकि ये बहुत अहम टॉपिक है और हम अल्लाह की इतनी सारी नेमतें हैं उनका शुक्र अदा नहीं करते। हर वक्त गिले शिकवे हमारी ज़बान पर रहते हैं और ख़ास तौर पर एक दूसरे से तो बहुत गिले करते हैं। तुमने मेरे बारे में ये कह दिया तो मैं तुमसे कता ताल्लुक़ कर लूँ, तुमने मुझे मेरा दिल दुखा दिया, मगर उसके वो जो कुछ एहसानात हों या कोई मोहब्बत का हो या कोई रिश्ता हो, वो एक लम्हे में हम सब कुछ भुला देते हैं और अल्लाह का शुक्र नहीं करते कि अच्छे सच्चे रिश्ते ये भी एक बहुत बड़ी नेमत होते हैं। मैं पूछना चाहूँगी कि अल्लाह ताला ने बहुत सारी खाने पीने की हमें नेमतें दी हैं, उनमें से एक नेमत शहद की भी है, उसका इस्तेमाल हमें कैसे करना चाहिए जिससे हमें फ़ायदा हो, हमारी सेहत को भी बहुत फ़ायदा हो।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द व सताइश उस अल्लाह के लिए है कि जिसके सिवा कोई दूसरा खुदा नहीं है।
बेशक।
हम्द व सताइश की बात मैं उस इसलिए करता हूँ, अगर महफिल को अल्लाह की हम्द से सजाया जाए तो उसमें एक ख़ास नूर पैदा हो जाता है, बरकत पैदा हो जाती है। अच्छा देखिए, ये जो शहद है, कुरान करीम में अल्लाह ने जिक्र किया इसका कि हमने लोगों के लिए इसमें शिफा रखी है।
अब बहुत सारे लोग इस वक्त रीमा ऐसे हैं जो इस बात को अहमियत नहीं देते, वो समझते हैं कि बड़ी कदीम चीज़ है ये शहद, ये हमारा क्या करेगी। जब आपका यकीन नहीं होता उस पर तो वो वाकई आपके लिए कुछ भी नहीं करती। नब्बे परसेंट शहद तो जाली मिलता है, असली शहद ही नहीं मिलता। अच्छा, असली शहद अगर नसीब से मिल भी जाए तो वो सिर्फ घर में रखे का रखा रह जाता, उसको लोग इस्तेमाल करने की तरफ तवज्जो नहीं करते हैं। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शहद को अपने लिए लाजिम व मलजूम, यानी कि लाजिम करार दे दो शहद खाना। फिर मेरे मौला रसूल खुदा ने फरमाया कि मुझे कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, जिस घर में शहद होता है फरिश्ते उस घर के मकीनों के लिए अल्लाह से बख्शिश की दुआ करते हैं। अंदाज़ा करें शहद की फजीलत क्या है, शहद का मुकाम क्या है।
तो खालिस शहद की क्या पहचान है?
खालिस शहद की पहचान यह है कि अगर आप हथेली पे थोड़ा सा खालिस शहद रखिए और लाहौरी नमक, लाहौरी नमक की एक डली उसमें रगड़िए, अगर शहद नमकीन हो जाए तो शहद नकली है, अगर नमकीन ना हो तो शहद असली है।
जी
कागज़ के टुकड़े पर, सफ़ेद कागज़ के टुकड़े पे शहद की एक बूंद टपकाइए, चार घंटे के बाद भी अगर आप देखेंगे नीचे उसकी नमी नीचे नहीं आएगी, शहद असली है। एक मक्खी को अगर आप किसी तरह आम मक्खी को पकड़ के शहद के अंदर अगर उसके परों पे शहद लगा दीजिए तो पाँच दस पंद्रह मिनट में परों को झाड़ के मक्खी उड़ जाएगी। शहद असली है। रोटी के टुकड़े पे शहद लगाइए और आग के आग के शोले पे उसको जलाइए, अगर चुड़चुड़ाहट की आवाज़ आए तो शहद नकली है, और चुड़चुड़ाहट की आवाज़ ना आए तो शहद हंड्रेड परसेंट असली है।
माशाअल्लाह, आपने कितने ज़्यादा फ़वाइद बता दी और किस तरह से हमें पता चल सकता है कि क्या चीज़ असली है क्या नकली। सिवाय इंसान के बाकी हर चीज़ का पता चल जाता है कि इंसान कितना असली है अंदर से और कितना नकली। इंसान की बात हुई तो मैं पूछना चाहूँगी कि बज़ाहिर जो चीज़ नज़र आती है उसको खूबसूरत बनाने के लिए तो हम लोग बहुत कोशिश करते हैं, अंदर की खूबसूरती पर हम इतना ध्यान नहीं देते। तो आप ये बताएं जो चीज़ नज़र आ रही है हमारी स्किन, इसको कैसे खूबसूरत बनाया जा सकता है और कैसे तरोताज़ा रखें?
बिल्कुल भी नहीं। अच्छा देखिए रीमा, पहली बात आपने खुद ही कह दी कि ऊपर की स्किन की खूबसूरती के पर तवज्जो ज़्यादा देते हैं और जो असल खूबसूरती है जो इसका अक्स बाहर आता है उस पर हम फोकस नहीं करते। तभी बहुत सारे लोग अपने आप को खूबसूरत दिखाने में नाकाम हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं। पहली वही वाली बात आपकी रमन जी का शुक्रगुजारी। अगर आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, अपनी नेमतों जो अल्लाह ने दी है उसका शुक्र अदा करते हैं, तो चेहरे पे वो ग्लो आता है, आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं रहती है। बाकी तो आपने अब जो अल्लाह की नेमत है उसको इस्तेमाल करना है, ये भी नहीं कि आप शुक्र अदा कर रहे हैं और चेहरे पे कुछ लगा ही नहीं रहे। तो आपने उसका जो अल्लाह ने आपको नेमत दी, जिसको हम स्किन कहते हैं, ये बहुत कीमती है, इसका दुनिया में कोई नेमुल बदल नहीं है। अगर एक दफ़ा एक धब्बा भी आ जाए तो उसको सही करने के लिए लाखों रुपए हम लगा देते हैं। तो उसको आपने उसका ख्याल रखना है, शुक्र करते हुए उसका एहसास करना है और उसकी सेहत और ख़ूबसूरती को बरकरार रखने के लिए बड़ी सिंपल सी चीज़ बताऊंगी जो सब लोग आराम से कर सकें, खासकर ख़वातीन। एलोवेरा जेल आपने लेना है, लेकिन फ्रेश लेना है, प्रोसेस एलोवेरा नहीं लेना है। एलोवेरा जेल आप लेंगे, तकरीबन वन स्पून आपने जेल लिया है, उसमें आपने coconut oil half teaspoon add कर लिया। कोकोनट ऑयल बहुत आराम से मिल जाता है इजीली, और विटामिन ई का एक कैप्सूल ऐड कर दिया। इन तीनों चीज़ों को मिक्स करके अच्छी तरह से आपका एक जेल सा बन जाएगा, क्रीमी जेल तैयार हो जाएगा। ये रात को आपने सोते वक्त अपने फेस पे, हाथों पे, नेक पे हर तरह मसाज करना है और सो जाना। अच्छा, बहुत सी ख़वातीन कहेंगे जी स्किन ऑयली है, दाना निकल आएगा। उसके अंदर जो है एलोवेरा जेल दानों को भी ख़त्म करेगा, लेकिन फिर भी अगर आपको खौफ है कि उसके अंदर कोकोनट ऑयल और विटामिन ई है तो हमें स्किन पे कोई ना कोई पिंपल आ जाएगा, तो सिंपल उसके अंदर एक पिंच जो है टी वो हल्दी का ऐड कर दें और few drops tea tree oil के, तो इसके साथ जो है आपके फेस के ऊपर दाने भी नहीं निकलेंगे और जो निकल रहे हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे।
इरम साहबा, अब मुझे बताइए जो आप कहना चाह रही थी कि चार तरीके हैं शुक्रगुजारी के,
मैं यही कहती हूँ जी कि बेसिकली चार बेसिक जो शुक्रगुजारी के तरीके हैं उसमें यह है कि जब अल्लाह ने आपको नेमतें दे दी, आप इस काबिल हैं कि, और वो पाक ज़ात है, वो सबसे बुज़ुर्ग तरीन है, वो सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है, फजल करने वाला है, ख्याल रखने वाला है, उससे बड़ा कोई हिफाजत करने वाला नहीं। हम तो कुछ भी नहीं, हम सिर्फ उसकी नज़र रहमत के सदक़े में अपनी ज़िंदगियाँ गुजारते हैं। तो दर हकीकत जब नेमत नसीब हो जाए तो उसके जो फ़राइज़ हैं आप उसको समझ लें कि अल्लाह ने अब आपको ये दिया है तो इसमें किस किस का हक है और अल्लाह ने आपको क्यों दिया है। हमेशा इस सवाल को अपने आप से ज़रूर करें कि मेरे रब ने मुझे ये मुकाम, ये रुतबा, ये ओहदा, ये पैसा जो दिया, इसके फ़राइज़ क्या हैं। दूसरे ये कि उसके ताबे हो जाएं। उसके ताबे होने का मतलब ये होता है कि उस नेमत को समझते हुए अब उस नेमत का क्या डिस्ट्रीब्यूशन करना है और उसे किस फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करना है कि आँख है तो अच्छी चीज़ को देखें, कान है तो अच्छी बात सुने, ज़बान दी है तो अच्छी बात अदा करें, कि ताबे होके उस नेमत के उसको अच्छे काम के लिए इस्तेमाल करें। फिर ये कि कभी भी अपने अंदर अकड़ ना लाएं। अल्लाह ने आपको दी तो उसको तकसीम करें, लोगों में बांटें, लोगों को फैज़ पहुंचाएं, क्योंकि जितना आप, मैंने पहले शुरू में कहा था ना कि नेमतों का चर्चा करें।
और जिनको फैज़ पहुँचे, ये बताएं कि जिनको आप फैज़ पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं मगर उनकी तरफ से आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स ना आए या कुछ ऐसी चीज़ हो जिससे आपका और मज़ीद दिल दुख जाए, तो फिर भी उस पर भी शुक्र करना चाहिए कि वो कहते हैं कि हर अंदाज में शुक्र करो अल्लाह का कि इससे तुम्हें एक एक्सपीरियंस हासिल हो गया।
डबल डबल शुक्र करना चाहिए। मौला कायनात ने फरमाया अगर तुम नेकी करो और उसके बदले में तुम्हें बुराई मिल जाए, मतलब आप पे तनकीद कर रहा बंदा कि आपने तो नेकी कर दी, आप पे तनकीद कर, मौला ने फरमाया अगर नेकी के बदले में तुम्हें बुराई मिल जाए तो समझ लो तुम्हारी नेकी कबूल हो गई, वो तो साइन है कबूलियत का।
रीमा जी, मौला अली ने फरमाया कि जिस पे एहसान करो उसके शर से बचो। तो ये तो हमें दिन भर नजर आता है, नहीं
तो फिर इसका मतलब है एहसान ना करें।
नहीं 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 नहीं
<laughs>
एहसान करो, लेकिन ये देखें अब आपने शुक्र के साथ सब्र भी करना है, और जब आप
नहीं अगर
जी
शुक्र के साथ सब्र करेंगे ना तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको वहां से नवाजेगा कि जहां तक इंसान की सोच भी नहीं जाती।
अगर आपकी नाकदरी की जाए तो मौला ने फरमाया नेकी करना मत छोड़ना, नेकी करते रहो। मौला कायनात से एक शख्स ने पूछा कि मौला अल्लाह ने, अल्लाह आदिल है, किसी को ज़्यादा दौलत दी किसी को कम दी, तो मौला ने फरमाया कि ज़्यादा जिसको दी है, जिसको कम दी है उसका हिस्सा उसमें रख दिया। अगर छह बहन भाई हैं, दो ज़्यादा पैसों में मजबूत हैं, दौलत ज़्यादा है, चार गरीब हैं, अल्लाह ने फरमाया कि जो चार गरीब हैं उनको संभालो। संभालते नहीं है लोग। अब जब संभालते नहीं है तो गुनाह वो कर रहे हैं, हिसाब ज़्यादा उनको देना पड़ेगा जिनको ज़्यादा मिला माल, जिनको कम मिला उनको हिसाब नहीं देना पड़ेगा। लेकिन अगर ये सिस्टम को लोग समझ लें कि अगर मुझे ज़्यादा दिया और मेरे बहन भाइयों को कम दिया, मुझे चुपचाप से उनकी मदद करनी चाहिए, चुपके चुपके मदद करते रहें। वो जो चुपके चुपके मदद करना है ना, वही बख्शिश का वीज़ा है, वही बख्शिश का टिकट है आपका, जन्नत का टिकट है।
जी, बात मुकम्मल हो गई आपकी।
बस मैं यही कह रही थी कि बिल्कुल कि हमने क्योंकि यहाँ मौला अली की बात की है, तो जब मौला अली ने ये फरमा दिया कि हसद क्या है पूछा गया, तो फरमाया अल्लाह की तकसीम पे एतराज़।
दो असूल और थे, बस शॉर्टकट में मुझे बता दीजिए, हालांकि बहुत वसी टॉपिक है,
तो जो लोग दर हकीकत अल्लाह की तकसीम पे एतराज़ करते हैं वो ना खुद शुक्र अदा करते हैं और दूसरों की नेकियों को ज़ाया करने में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं।
नेकियों की बात हो रही है। आप बताइए डॉक्टर साहिबा कि अपनी स्किन को तरोताज़ा रखने के लिए हम कौन सी ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करें, ख़ासतौर पर ड्रिंक का और खाने के हवाले से भी?
देखिए, फाइबर और जो वो तमाम चीज़ें जो आपके स्किन को हाइड्रेट करती हैं, सब्जियों में जो है खीरा जो है वो बहुत फ़ायदेमंद है, फुल ऑफ कहना चाहिए कि पानी का कंटेंट उसके अंदर बहुत ज़्यादा है। तो अच्छा, दूसरी बात खीरे के इस्तेमाल की ख़ास बात है कि ख़वातीन इस्तेमाल करती है तो वो उनको डिप्रेशन से भी महफूज रखता है। तो आपने जो है खीरे का ड्रिंक बना के पीना है। उसके अलावा जो है एलोवेरा का जो ड्रिंक है वो आपके स्किन के लिए बहुत अच्छा है, वो आपने इस्तेमाल करना है। लगाने का मैंने बताया, लेकिन पीने का भी बहुत ज़रूरी है। दूध और दही इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। और वही वाली बात है कि शुक्रगुजारी करना है, नेकी जो है वो खुद एक मतलब एक बहुत बड़ा सदका है और एक ऐसी खूबसूरती आपके अंदर लेके आता है जिसका कोई नेमुल बदल नहीं है। अभी इरम ने बड़ी प्यारी बात की कि हसद के ऊपर कहा था, तो बहुत से ऐसे लोग आते हैं जो कहते हैं हम सब कुछ लगा रहे हैं लेकिन हमारे चेहरे पे ग्लो नहीं आ रहा है, या हम अपने फेस को कैसे फ्रेश कर सकते हैं। तो पहली मेरी उनसे बात यही होती है अपने पेशेंट से भी कि पहले जो चीज़ तुम्हें अता की गई है उसका शुक्र अदा करो, और जो आपके पास नेमत है उसमें से आपने बांटते हुए और फिर अपने ऊपर खर्च करना है। इसलिए कि कुछ दिन पहले बात हुई कि हविस के अंदर जो हम हर चीज़ अपने पास जमा करना शुरू कर देते हैं, तो उसमें आपने ख्याल रखना है, अपनी स्किन को हाइड्रेट रखना है, अपने आप को फ्रेश रखने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है खाने में भी और लगाने में भी।
बहुत बहुत शुक्रिया। हमें हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए और मैं तहे दिल से अपने रब का शुक्र अदा करती हूँ कि उसने मुझे तौफीक दी कि मैं इस रमज़ान में भी अपने इल्म में इजाफ़ा कर सकूँ, खूबसूरत लोगों से मिलकर उनकी गुफ्तगू सुनकर।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
आपने सुर्ख रंग का दुपट्टा पहना है तो मुझे एकदम से ख्याल आया कि अब तरबूज का सीज़न शुरू होने वाला है। ये बताएं कि तरबूज खाने के क्या फ़वाइद हैं और कितनी मिकदार में और किस वक्त में हमें खाना चाहिए। टाइमिंग का ज़रूर बताइएगा डॉक्टर साहब, क्योंकि बाज़ लोग मिड नाइट में भी उठ के या कभी शाम को या सोने से पहले भी तरबूज खाते हैं, तो वक्त के हवाले से भी ज़रूर बताइएगा।
अच्छा, तरबूज के बेशुमार फ़ायदे हैं और एक चीज़ जो सब खुश सुन के खुश हो जाएंगे कि तरबूज में तरबूज में जो है ग्लूटाथायोन मौजूद है। हम इतने कैप्सूल्स खा रहे होते हैं, इंजेक्शंस लगा रहे होते हैं, तो वो फुल ऑफ ग्लूटाथायोन है। तो अगर आप तरबूज खाते हैं तो आपकी स्किन ब्राइटनिंग के लिए इसके अंदर विटामिन सी मौजूद है, तो आपकी सेहत के लिए, आपकी स्किन की सेहत के लिए, आपके लिवर के लिए बहुत इफेक्टिव है। इसकी डिफरेंट अद्वियात बनती हैं जो कि लिवर को डिटॉक्स करती हैं, लिवर के लिए बहुत अच्छी होती है, जिगर के लिए। अच्छा, खाने का जो आपने पूछा टाइम क्या, एक तो फ्रूट कोई भी है खाने से पहले खाना चाहिए, खासकर वो फ्रूट्स जिसके अंदर पानी का कंटेंट ज़्यादा है उसको आप खाने से पहले खाएंगे। दूसरा है कि तरबूज को रात को नहीं खाना चाहिए। बहुत से लोग रात को खाते हैं तो उनको जो है डायरिया हो जाता है, हैज़े की कैफियत हो जाती है, तो वो उनको ख़राब हो जाता है, उनका पेट ख़राब हो जाता है, उनके लिए मुनासिब नहीं होता।
और डॉक्टर साहब थोड़ी सी और रोशनी डालिएगा कि तरबूज के ऊपर से पानी भी नहीं पीना चाहिए।
जी बिल्कुल, तरबूज के ऊपर पानी नहीं पीना, तरबूज के बाद चावल नहीं खाना है। आपने तरबूज का और चावल का कॉम्बिनेशन कभी भी नहीं रखना है। हाँ, जिनके पेट मैदे बहुत स्ट्रांग है, सब कुछ खा लेते हैं, कोई मसला नहीं, उनके लिए कोई इशू नहीं, लेकिन नब्बे परसेंट लोगों को मसला आता है तरबूज और चावल का कॉम्बिनेशन से, और उसके बाद ये कि तरबूज के ऊपर पानी पीने से फौरी तौर पर पानी नहीं पिया जाएगा। तीसरी चीज़, तरबूज को रख दिया जाता है काट के फ्रिज में, उसका पानी रहता निकलता रहता है, लेकिन लोग उसको दो तीन दिन रख के जो खाते हैं वो नुकसानदेह है।
आपने अगर हाफ तरबूज ही खाना है तो उस पर हाफ के ही क्यूब्स बनाएंगे। पूरे तरबूज को आपने काट के स्टोर करके फिर पूरा हफ्ता नहीं इस्तेमाल करना है। जब वो पानी छोड़ देता है तो वो आपकी तबीयत के लिए मुनासिब नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया। आगा साहब, आपसे पूछना चाहूँगी मैं कि अब जैसे कि मौसम में तब्दीली आ रही है तो बहुत सारे बच्चों के गले पकना शुरू हो गए हैं और उनमें बड़ी तकलीफ़ उनको महसूस होती है।
हम्म
डॉक्टर्स की दवाइयाँ और ये सब सिलसिला तो चलता ही रहता है, लेकिन तिब्ब नबवी की रोशनी में आप कौन सा ऐसा नुस्खा बताएंगे कि आसानी के साथ हर तबका फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग उसको इस्तेमाल कर सकें?
अच्छा, बच्चे जो हैं वो कौन से बच्चों की बात कर रही हैं आप? नौ मौलूद या चार पाँच छः सात साल के बच्चे?
चार पाँच बारह साल तक जो बच्चे हैं।
बारह साल। देखिए, बहुत ही आसान तरीन नुस्खे बयान किए गए हैं तिब्ब नबवी के अंदर, और तिब्ब नबवी में ऐसी चीज़ें बयान की गई हैं जो बआसानी आपको दस्तयाब और उनके आप नाम जानते हों। अब जैसे शहद के साथ आपने कलौंजी को इस्तेमाल किया, बहुत आसान है। शहद के साथ आपने काली मिर्च दो तीन डाल के इस्तेमाल किया, गले के लिए बहुत आसान है। लेकिन यहाँ मैं एक चीज़ का ऐसा जिक्र करूँगा रीमा मेरी बहन, कि आप हैरान हो जाएंगी।
जी।
शदीद गले की तकलीफ हो, शदीद नज़ला ज़ुकाम हो, शदीद नाक बंद हो, एक ऐसी स्टीम बताता हूँ। अगर आप एक पतीले में एक लीटर पानी डालें और उसमें आप थोड़ी सी कलौंजी डालें, एक चम्मच कलौंजी, एक टेबल स्पून डाल दीजिए, थोड़ी सी उसमें आप कुंदर डालिए। कुंदर एक दरख्त की गोंद होता है, सत्तर किस्म के अमराज की दवा है। तिब्बे नबवी में इसकी बड़ी तारीफ की गई है। कुंदर को डालिए, उसकी जो स्टीम होती है, चार पांच घर वाले बैठ के उसमें बच्चों को भी उठा लीजिए, वो स्टीम जब उठेगी सब के सब एक ही पैकेज में शिफायाब हो जाएंगे। बच्चों को पांच मिनट बहुत है, बड़ों को दस मिनट बहुत है।
जज़ाकल्लाह।
आपने उसके ऊपर तौलिया डाल के झुकना नहीं है, आप सिर्फ उसको जला दें और पका के उसको रख लें, हल्की हल्की स्टीम जाएगी, आपकी तबीयत में एक घंटे के बाद अफाका महसूस होना शुरू हो जाएगा।
इरम साहिबा, सब्र शुक्र की बात हो रही है। हम लोगों के ऊपर अल्लाह की बड़ी रहमतें हैं, बड़ा करम है उसकी ज़ात अक़दस का, मगर फिर भी हमारे शुक्र का वो अंदाज़ नहीं है। हम सब्र नहीं करते। अगर कोई बड़ा छोटा कोई बात कह दे हमें तो एक सेकंड में हम अपना टेम्परामेंट लूज़ कर जाते हैं और किसी की सादा अंदाज को बात सादा अंदाज से कही बात को भी हम तंज़ समझ लेते हैं।
जी हाँ,
तो किसी हर हाल में हम ना शुक्रे हो गए, हर हाल हर हाल में हमने सब्र का दामन पकड़ना छोड़ दिया है। कैसे हम अपने आप को बेहतर कर सकते हैं? दूसरों को तो छोड़े, मगर ये बताएं कि खुद अपने आप को हम कैसे बेहतर कर सकते हैं। मुझे ये टिप चाहिए।
इलाही खैर रखना ये बड़ा नाजुक ज़माना है, दिलों में फेर रखते हैं बज़ाहिर दोस्ताना है। ये चीज़ तो हमें चारों तरफ नज़र आती है, लेकिन मैं आपको बताऊँ रीमा जी कि सब्र और शुक्र बेसिकली एक ही तस्वीर के दो रुख हैं। जो सब्र नहीं कर सकता वो कभी भी शुक्र नहीं कर सकता, और जो शुक्र नहीं कर सकता उसके पास सब्र का तो दामन होता ही नहीं है। सब्र एक ऐसी चादर है जो आपको ढांप लेती है, एक ऐसा लिबास है जो आपको ढांप कर गुनाहों से बचा लेता है, बेरारवी से बचा लेता है, किसी की दिल आज़ारी करने से बचा लेता है, किसी की राह में पत्थर डालने से बचा लेता है, गुनाहों के दरिया में डूबने से बचा लेता है। डूबना तो बहुत बड़ी बात, वो शख्स एक चुल्लू पानी भी उस दरिया से नहीं निकालता क्योंकि वो सब्र करता है। वो सब्र इसलिए करता है कि वो अल्लाह की रज़ा पे राज़ी है और वो शुक्र करता है, और अगर वो साहिब हैसियत है तो वो मज़ीद शुक्र अदा करेगा। मैं यहाँ सूरह आदियात के आपको थोड़ी सी एक बात बताऊँ जल्दी से कि उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिक्र किया कि इंसान बड़ा नाशुक्र है, और फिर फरमाया कि उस पर गवाह भी है कि मतलब इंसान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बयान कर रहे हैं कि इतना ये ढीठ है कि नाशुक्रा भी है और गवाह भी है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, क्योंकि अरब का दौर है, तो मिसाल घोड़ों की दी कि जो घोड़े जिन्हें तुम पालते हो ये तुम्हारे ताबे होते हैं, ये तुम्हारे कहने के ऊपर रातों को चिंगाड़ते हैं, बस्तियों में घुस जाते हैं, ये जंगों के मैदान में घुस जाते हैं, हालांकि तुम इन्हें सिर्फ खिलाते हो, पिलाते हो और सहलाते हो। तुम तो इनके खालिक भी नहीं हो, तुम तो इनके सिर्फ मालिक हो। ये तुम्हारे साथ ऐसा रवैया रखते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो खालिक भी है, वो मालिक भी है। तो अब सोचिए कि जो ज़ात खालिक भी है, मालिक भी है, तो उसकी तरफ हमें शुक्र कितना करना चाहिए। और सब्र का दामन हाथ से कभी इसलिए नहीं छोड़ना चाहिए कि जब तक मैं, आप, कोई भी इस सब्र की चादर को ओढ़े रहेंगे ना, बाखुदा हम अपने दुश्मनों से इसलिए महफूज रहेंगे। बस आखिरी का जुमला बोल रही हूँ कि सब्र करने वाला खामोश रहता है, लेकिन वो चीखें अर्श पे सुनी जाती है।
इसी पर तो मैं कहना चाहूँगी अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने खुद फरमा दिया कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है।
बेशक बेशक
अल्लाह हम सबको उसकी नेमतों पर सब्र और शुक्र करने की तौफीक दे।
बेशक,
और अगर कोई आजमाइश आ जाए तो हमें ख़ास तौर पर खुदा न खास्ता कोई बड़ी आजमाइश आ जाए तो अल्लाह हमें सब्र करने का हौसला अता करे, आमीन।
आमीन।
एम साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, अल्लाह ताला के करम है उन घरों पर जहाँ पर वो हेल्पर सपोर्ट कर सकते हैं।
बेशक
जो बच्चियाँ घरों में काम करती हैं, जब वो आपके बच्चों को देखती हैं अच्छे स्कूलों में जाते हुए, अच्छा पहनते हुए, और फिर वो दिन रात <clears throat> मैं भी इस्तेमाल करूँगी, मैं वैसे करती हूँ हर इफ्तार के बाद, <clears throat> तो जब वो आपके बच्चों को देखती हैं बहुत अच्छे अंदाज से कपड़े पहने हुए, आपको जो चीज़ ज़रूरत नहीं है, मगर ये जो आजकल हमें एक ब्रांड्स की बीमारी भी हो चुकी है, ये एक बीमारी है कि हमने बहुत महंगे से महंगा ब्रांड रखना है जबकि हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, मगर लोगों को दिखाने के लिए कि हम तुमसे बेहतर चीज़ें अफोर्ड कर सकते हैं।
जी हाँ जी हाँ, ये भी एक बीमारी है, आपने सही कहा।
तो ये इस चीज़ को हम क्या कहेंगे? ये भी कोई क्या बीमारी है, दिमागी बीमारी है शो ऑफ करने की? और उन बच्चों का जो सब्र हम आजमाते हैं और फिर वो हमारे घर पे काम भी कर रही हैं और फिर उनको डांट डपट, बजाय कि हम शुक्र अदा करें कि ऐसे लोग अल्लाह ने हमें दिए जो हमारी हेल्प कर रहे हैं खाना बनाने में, सफाई करने में, गाड़ी चलाने में और बहुत सारी चीज़ों में, बजाय हम उनका शुक्रिया अदा करें तो उल्टा हम उनको डांटते भी हैं, इसलिए कि सिर्फ हमारा हाथ ऊपर वाला है।
क्या क्या बात कह दी आपने, वाह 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 वाह।
तो ये कौन सी सब्र की मंजिल कहूँ या मैं जुल्म की मंजिल कहूँ, या इसको मैं क्या नाम दूंगी और इसको कैसे आप क्लैरिफाई करेंगे?
रीमा जी, ये अना परस्त लोग होते हैं, ये अंदर से मुर्दार होते हैं और ये सिर्फ ऊपर से जीते हैं और ये समझते हैं कि ज़िंदगी यही है। ये समझते हैं जो खा लिया, जो पी लिया, जो पहन लिया, बस वो है, उसके बाद कुछ भी नहीं है। ये बड़े कड़े इम्तिहान में होते हैं और ये दर हकीकत तकब्बुर करते हैं उन नेमतों पे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें अता की है। और जैसे कि मैंने कहा था कि फ़राइज़ और ताबे होना ज़रूरी है कि इसका अब तकसीम कैसे करनी है। सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन कुछ लोग चींटियों के मानिंद उठाए जाएंगे। पूछा कौन लोग या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? जो अपने ऊपर तकब्बुर किया करते थे। तो
मगर इसमें सॉरी मैं आपकी कता कलामी की माफ़ी चाहती हूँ, ऐड कर दीजिएगा कि जो लोग ये कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें बहुत नवाजा है तो हम अपनी मेहनत अपने बच्चों पे खर्च कर रहे हैं, वो एक या दस ब्रांड्स खरीदें, वो जितनी मर्जी कीमती गाड़ियाँ खरीदें, जिस मर्जी बड़े से बड़े स्कूल में पढ़ें, तो इसमें इससे क्या फ़र्क पड़ता है?
ऐसे लोगों के लिए कुरान में इतना साफ लिखा है कि तुम क्या समझते हो कि ए बंदे तेरा क्या है, न तेरी सूरत तेरी, न तेरा रुतबा तेरा, न तेरा जहन तेरा, न मुकाम तेरा, जो कुछ तुझे दिया वो मैंने दिया, अब उसमें से दे जो मैंने तुझे दिया। तो दर हकीकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत खुल के कह दिया, अब ये बच्चे जो हमारे घर काम करते हैं या मेड्स होती है, अगर हम इनको पे कर रहे हैं तो हम ये क्यों भूल जाते हैं अपने गुरूर में कि ये हमें वो सर्विसेज दे रहे हैं कि जो अगर हमें खुद करनी पड़े तो शायद हम थक के अपने बिस्तर पकड़ लें। तो हमें तो उनका शुक्रगुजार होना चाहिए। और ठीक है, हम उनको उन स्कूल्स में नहीं भेज सकते जिनमें हमारे बच्चे जाते हैं, लेकिन हम उन बच्चों से मीठे बोल बोल सकते हैं, हम उन बच्चों को खाना वही दे सकते हैं जो हमारे बच्चे खा रहे हैं। हम अगर अपने बच्चे के लिए एक ब्रांड का लिबास ले रहे हैं तो हम उस बच्चे के लिए भी एक खुश रंग लिबास उसी के साथ ला सकते हैं। बाखुदा वो बच्चा या बच्ची या घर में काम करने वाला उसी से इतना खुश हो जाता है। सबसे बड़ी बात यह, रमज़ान का महीना है, ईद वाले दिन आप अगर अपने घर में काम करने वाले नौकरों से गले मिल लेते हैं तो खुदा की कसम उनकी ईद तो वहीं हो जाती है, उन्हें किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ती।
मैं आपको बताऊं, आपने अभी कहा कि आप अपने नौकरों से, तो मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि उनको कभी भी हमें नौकर नहीं समझना चाहिए, वो हमारे हेल्पर्स हैं और उनकी मदद से हमारी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा होती हैं।
बिल्कुल।
एक बात ऐड कर दूं अगर आप इजाज़त दें मुझे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे मौला रसूल खुदा ने, कि जन्नत मुश्ताक है, जन्नत मुश्ताक है उस शख्स की जो अपने नौकरों को अपने साथ बैठा के खाना खाता है और खिलाता है, उनको भी खिलाएं और ख़ुद भी खाएं। जन्नत का शौक़ है कि आप जन्नत में आ जाएं, जन्नत इश्तियाक रखती है।
बहुत बहुत शुक्रिया आगा अब्बास साहब आपका भी। इरम जान साहिबा बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करती हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। दिल करता है कि बस आप बोलती रहें और हम सुनते रहें, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा इल्म में इजाफा होता है। डॉक्टर उम्मे राहिल साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।